पंडित अर्जुन प्रसात्र पार्थी स्मारक इंटर कालेज के यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज हम लोग कच्छा दस के त्रिकोन मिती के बारे में चर्चा करेंगे त्रिकोन मिती को अंग्रेजी में ट्रेगनो मिंट्री कहते हैं या तीन सब्दों से मिलकर बना होता है ट्राई गोनो मित्री ट्राई मिंस आपका होता है थ्री गोनो मिंस आप कह सकते हैं साइट्स और मित्री मिंस मेजर यानि तीन भुजाओं के मापन के बारे में हम लोग अध्यन करेंगे त्रकोन मिती में तीन भुजाओं के मापन के बारे में हम लोग अध्यन करेंगे अब तीन भुजाओं से घिरी हुई आकरती हमेशा त्रभुजी होती है तो हम लोग सब इसमें राइट एंगल ट्रेंगल के बारे में अध्यन करेंगे ये राइट एंगल ट्रेंगल में होता क्या है कि वाट ट्रेंगल जिसकी एक भुजा राइट हो मिज समकोण हो वो आपकी राइट एंगल ट्रेंगल कहलाती है तो हमने एक ऐसा ट्रेंगल लिया जो राइट एंगल है यानि इसकी एक भुजा समकोण है नब्वे अंस की है तो आपकी आधार कहलाती है और जिस एंगिल से हम मेजर करते हैं उसके सामने वाली भुजा हमेशा आपकी लंब कहलाती है अब इसी को मान ले अगर हम कि दूसरी तरह से ये आपका 90 का है और यहां से अगर मेजर करना है तो इसके सामने की भुजा हमेशा लंब होती है तो ये आपका लंब हो जाएगा और इसके सम्मुक भुजा हमेशा कंड होती है तो ये आपका कंड हो जाएगा और ये वाली भुजा तब आधार हो जाएगी तो हमेशा समकोंड बनाने वाली भुजा की सम्मुख भुजा हमेशा कंड कहलाती है और जिस एंगल से मेजर करते हैं उसके सामने वाली भुजा लंब और सबसे नीचे की भुजा आधार कहलाती है त्रकोन मिती में छे त्रकोन मिती अनुपात होते हैं साइन, कास, टैन, कास्यक, स्यक और काट साइन को हिंदी में ज्या कहते हैं कास को हिंदी में कोज्या और तैन को हिंदी में असपर्ष जा कास्यक को हिंदी में ब्यूत्क्रम जा स्यक को हिंदी में ब्यूत्क्रम कोज्या और काट को हिंदी में ब्यूत्क्रम असपर्ष जा कहते हैं साइन को हिंदी में ज्या कास को हिंदी में कोज्या तैन को हिंदी में असपर्ष जा कास्यक को हिंदी में ब्यूत्क्रम जा स्यक को हिंदी में ब्यूत्क्रम कोज्या और काट को हिंदी में ब्यूत्क्रम अस्पर्स जया कहते हैं केवल त्रिकोन मिती में इन ही छेयों त्रिकोन मिती राशियों के बारे में अध्यन करना है केंत के त्रिकोन मिती में कोई साथ भी त्रिकोन मिती राशियों के बारे में अध्यन करना है अब सबसे पहले इन त्रकूर्ण मितिय राशियों के बीच में जो भी संबंध है उस संबंधों को जान लेते हैं अब इनमें संबंध जानने के लिए सबसे पहले हमें एक संबंध त्रभुज ले ले रहे हैं और इसके साइन थीटा से क्या संबंद मिलेगा कास थीटा से, सेक थीटा से, काड थीटा से, कास थीटा से, सारे के बीच में संबंद जानने के लिए सबसे पहले एक छोटा सा सब्द लाल बटे कक्का हमें याद रखना होगा इससे हम बड़े आसानी से इन छेयो त्रिकोण मिती राश से बनने वाले छे सूत्रों को आसानी से जान सकते हैं जैसे यहाँ पर यल को डिफाइन करेंगे यल का मतलब है लंब से A का मतलब है आधार से और K का मतलब है कर्ण से लंब से लिया गया यल आधार से लिया गया A और कर्ण से लिया गया K तो सबसे पहला सोत्र हम लोगों का क्या है साइन थीटा तो साइन थीटा बराबर हमारा क्या हो जाएगा सबसे पहले पढ़ता है साइन थीटा तो sin theta बराबर हमारा हो जाएगा लंब बटे कर्ण साल्ट रूप में देखें तो ये लिखा है यल अपान के और फिर दूसरा आपका आता है कास theta तो कास theta बराबर हमारा हो जाएगा आधार बटे कर्ण आधार बटे कर्ण यानि ए अपान के फिर तीसरा हम लोगों का क्या है तैन theta तो तैन theta बराबर हमारा हो जाएगा लंब बटे आधार लंब बटे आधार यानि याल अपानी ये अब फिर अगली त्रिकोण में तीर आश्यम लोगों की हो जाएगी कासक theta तो कासक theta बराबर अब इसको आप पलट के लिखेंगे जैसे sign theta का हिंदी होती है जया और कासक theta की हिंदी होती है बियुत करम जया बियुत करम में इस उल्टा जया का उल्टा तो जया का उल्टा बियुत करम कर ले तो ये हमारा हो जाएगा काणा पान काणा बटे लंग अब इसे हम कैसे लिख लेंगे के अपानियल फिर कासक के बाद सेक theta तो सेक थीटा बराबर हमारा सोत्र हो जाएगा कास की हिंदी होती है कोज्या और सेक की हिंदी होती है ब्यूतकरम कोज्या मिन्स कोज्या का उल्टा तो इसका उल्टा हमारा क्या हो जाएगा के अपानिये यानि कर्ण बटे आधार के अपानिये फिर सबसे लाश्ट हमारा है काट थीटा तो काट थीटा बराबर टैन की हिंदी होती है असपरसजा और काट की हिंदी होती है ब्यूतक्रम असपरसजा तो ब्यूतक्रम असपरसजा आपका क्या असपरसजा का उल्टा तो यह हमारा हो जाएगा आधार बटे लंब आधार बटे लंब यानि ए अपान यल अब इसमें थोड़ा सावधानी ये रखना है कि जब भी आप याद करेंगे इस सूत्र को तो इस सूत्र में ये आप सबसे पहले छहियो त्रिकोड मितिय रासियों को रिस्पेक्टिबली इस तरह सियाद करेंगे कि साइन थीटा, कास थीटा, टैन थीटा, कासिक थीटा, सेक थीटा, काट थीटा अगर इनका क्रम आपने उलट दिया तब ये सूत्र जब आप लगाएंगे तो गलत हो जाएगा तो साइन के बाद कास, कास के बाद टैन, टैन के बाद कासेक, कासेक के बाद सेक, सेक के बाद काट साइन थीटा वराबर लंब बटे कर्ण, कास थीटा वराबर आधार बटे कर्ण, टैन थीटा वराबर लंब बटे आधार, कासेक थीटा वराबर कर्ण बटे लंब, सेक थीटा वराबर कर्ण बटे आधार, और काट थीटा वराबर आधार बटे लंब उनिस उत्रों पर आधारित पहला सवाल हम लोग देखेंगे ये साइन थीटा वराबर चार बटे पांच हो तो सेस त्रिकोंड मितिय अनुपाद ग्याद कीजिए सेस त्रिकोंड मितिय मिन्स एक आपको दे रखा है और बची हुई पांच त्रिकोंड मितिय अनुपाद को यानि कास थीटा वराबर, टैन थीटा वराबर, सेक थीटा वराबर, कासेक थीटा वराबर और काट थीटा वराबर ग्याद करना है तो सबसे पहले हम लोग करेंगे क्या कि एक right angle triangle बना लेते हैं और उसका नाम करन कर दें तो मान लिए ये angle V, A और ये B, और C जहां B angle आपका क्या है? right angle है अब इसमें सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि कर्ण, لمb, आधार कौन कौन सी भुजा है तो इसके सम्मुक वाली भुजा कर्ण और ये لمb, ये आधार है ये angle theta है, यहीं से हम लोग major कर रहे हैं तो सबसे पहले हम जान रहे हैं कि sin theta वराबर हमारा सूत्र क्या होता है? لمb बटे का जैसा कि अगर आपको कहीं कोई दिक्कत हो तो तुरंट लिख लिया करें लाल बटे कक्का तो आप जानगे कि sin theta वराबर सूत्र क्या होता है? لمb बटे कर्ण अब لمb का मान यहां से इसका इससे comparison करा दें तो ऐसे यह आपका लिखा होगा चार बटे पांच لمb के जगे पे लिखा है चार और कर्ण के अस्थान पे लिखा है पांच अब हमें यहां सबसे पहले निकालना है कौन सी भुजा? आधार आधार निकालने के लिए हम लोगों ने कच्छा नौ में एक पर्मिय पढ़ा है पाइथा गोरस पर्मिय पाइथा गोरस पर्मिय क्या कहता है? कि अगर कोई समकोन तर्भुज है तो समकोन तर्भुज में कन का जो वर्ग होगा वो असेस दोनों भुजाओं के वर्गों के बराबर होगा तो हम उस तर्भुज का पाइथा गोरस परिमे का परियोग कर लें तो पाइथा गोरस परिमे से हम कह सकते हैं कन का स्क्वाइर बराबर लंब का स्क्वाइर और धन आधार का स्क्वाइर लंब हम लोगों का कितना है लंब दे रखा है चार और आधार हम लोगों को निकालना है और कंड का मान दे रखा है कितना पांच तो हम लोग जानते हैं कि अगर इसे इस तरफ लाएंगे थोड़ाश ट्रांसफर करेंगे तो जो यहां पाश्टिव है वो निगेटिव में हो जाएगा चाहे से इस तरफ ले आएं तो आधार का स्क्वाइर बराबर हमारा क्या हो जाएगा पांच का स्क्वाइर माइनस चार का स्क्वाइर पांच का स्क्वाइर आपका हो जाएगा पचीस और चार का स्क्वाइर हो जाएगा सोला पचीस से सोला घटेगा तो नो हो जाएगा आधार का स्क्वाइर बराबर नो मिल गया यानि आधार बराबर हमारा हो जाएगा ये स्क्वाइर इधर आएगा तो स्क्वाइर रूट हो जाएगा यानि नौ का वर्गमूल और नौ का वर्गमूल आपका कितना हो जाएगा प्लस माइनस तीन या कह लीजिए केवल तीन तो आधार बराबर हमें मिल गया तीन लम बराबर चार कण बराबर पांच आधार हमें नहीं दिया था पाइथा गुरस परमे लगा के आधार का मान निकाल लिया आधार बराबर मिल गया तीन अब हम लगा दे सूत्र तो हमें निकालना क्या है, कास थीटा का मान, हमें फिर निकालना है, टैन थीटा का मान, तो कास थीटा बराबर हम सूतर जान रहे हैं, आधार बटे कंड, आधार का मान दे रखा है तीन, और कंड का मान दे रखा है पास, तो कास थीटा बराबर मिल गया है, तीन बटे पास, तेन थीटा बराबर हम सूत्र जान रहें, लंब बटे आधार, तो लंब का मान यहाँ पे दे रखा है कितना, लंब हमारा दे रखा है चार, और फिर आपको आधार का मान दे रखा है तीन, तो चार बटे तीन, फिर इसके बाद आता है कासिक थीटा, तो कासिक थीटा बराब कासेक के बाद सेक थीटा बराबर सेक थीटा बराबर आपका सूत्र हो जाएगा इसी को अगर पलट देंगे इसे आप लिख सकते हैं वन अपान सेक थीटा तो इसी को अगर पलट दें तो ये हमारा हो जाएगा सेक थीटा तो ये हमारा पांच बटे तीन इसका सूत्र भी आपका होता क्या है कण बठे आधार पर सब्से लाष्ट वाला अंतिम्थ तृकण में यह रास कि लुए कार्थीटा बराबर हमारा सूतर होता मुकल काथा बठीलम्भ या 10 को पा लट दे वही कार्थ हो जाता है तरह देन दि इसी तरह चार रस योज़ेखे हैं उन सारे उदा आणों को आप फल करेंगे